हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका बेयर। दोस्तों स्वागत कर रहा हूं सबका। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी है और दोस्तों लगभग छह बजने वाले हैं। आज दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Greaves Cotton के बारे में। जी हाँ, इस कंपनी ने अभी तक काफी बेहतरीन रिटर्न्स जो है वो दे चुकी है और आने वाले समय में यहाँ पर एक काफी लंबा टारगेट जो है वो सेट किया जा सकता है। क्या रीजंस है, क्यों मैं ऐसे बोल रहा हूं, वो भी डेफिनेटली आपको बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ में मैं कुछ चीजें और भी इस बारे में आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जहां पर फाइनेंशियल एनालिसिस तो होगा ही होगा, साथ में टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे और जो टारगेट मैंने लास्ट टाइम दिया था उसका क्या सिनारियो है उसके बारे में भी मैं इसमें बात करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो या अभी तक Subscribe नहीं किया हुआ है लेकिन ऐसे वीडियो जरूर देखना चाहते हो जिसमें इन्वेस्टमेंट करके जिस स्टॉक में पैसा लगा के आप पैसे कमा सकते हो, लेकिन आपके पास उतना टाइम नहीं है कि आप खुद रिसर्च करें, अपने लिए स्टॉक ढूंढें, तो आप यूट्यूब पे आते हो, आप गूगल पे जाते हो, ब्लॉग ढूंढते हो, टिपर होते हैं उनके पास चले जाते हो, पैसे देते हो और फिर भी आपको सही टिप इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं मिल पाती है। तो अभी आप बिल्कुल सही चैनल पे हो दोस्तों, इसी को आप ढूंढ रहे थे। इन्फोबेयर को Subscribe जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम लोग यहाँ पर डेली दो या तीन स्टॉक आपको ऐसे बताते हैं जो आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। यहाँ पे स्विंग ट्रेड हो, शॉर्ट टर्म हो, लॉन्ग टर्म हो, हर एक चीज का टारगेट, बाइंग लेवल और स्टॉप लॉस भी आपको बताते हैं, ताकि आप जब भी, भी कोई शेयर खरीदो आपको उसका सिनारियो पता होना चाहिए, उसकी स्टोरी पता होनी चाहिए कि स्टॉक बढ़ेगा तो क्यों बढ़ेगा, गिरेगा तो क्यों गिरेगा। और साथ ही में दोस्तों हम लोग Telegram चैनल भी चलाते हैं। अगर आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ना चाहते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखी हुई है। यहाँ पर हम लोग काफी सारा डेटा शेयर करते हैं, वीडियो से है ही, साथ में चार्ट एनालिसिस आता है, लेटेस्ट न्यूज आता है, कोई खबर हो वो आती है, साथ में नॉलेजेबल काफी सारी चीजें हैं जो आपको स्टॉक मार्केट में अपडेट रहने के लिए हेल्प करती है, आपको कहीं और जाना नहीं पड़ता। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखी हुई है, बिल्कुल जुड़िएगा दोस्तों। अब वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं Greaves Cotton के बारे में। देखिए दोस्तों, ये जो कंपनी है ये खास करके बिलोंग करती है, जैसे नाम से साउंड करती है, ये एक आ, कोई कॉटन बनाने वाली कंपनी हो या टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो, बट इनका मोस्ट ऑफ द जो बिजनेस है दोस्तों वो है आ, ऑटोमोबाइल के इंजन बनाना या उससे रिलेटेड जो है पार्ट्स है वो बनाना या फिर उससे रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करना, कस्टमर कंप्लेंट हैंडल करना, और काफी सारे रिलेटेड इसी सेक्टर के अंडर इनके बिजनेसेस आते हैं। और फिलहाल ये डाइवर्सिफिकेशन से जा रहे थे पिछले का तीन या चार सालों से और उनसे उनको फायदा भी हो रहा है। अपने बिजनेसेस को ये अलग-अलग किए जा रहे हैं ताकि हर एक बिजनेस को अलग से फोकस किया जाए और उसको उस तरह से टारगेट भी सेट कर सके और उसकी स्ट्रैटेजीज भी बना सके। फिलहाल इनका इंजन बनाने का जो बिजनेस है काफी अच्छे तरीके से चले जा रहा है और जिस तरह से गवर्नमेंट जो है वो आने वाले समय में इलेक्ट्रॉनिक या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर इंजन जो है, यानी जो लाइट पे चलेंगे इंजन ऐसे, वो टाइप के इंजन बनाने की कोशिश ज्यादा रहेगी। गवर्नमेंट की तरफ से फैसिलिटीज भी दी जा रही है, स्क्रैपिंग पॉलिसी भी लाई जा रही है ताकि जो मेरे भाई है जो गाड़ी बदलना चाहते हैं उनको स्क्रैप में जाने के बाद ज्यादा नुकसान ना हो या फिर एनवायरनमेंट को नुकसान ना हो, इसकी वजह से ये ग्रीन व्हीकल जो है बनाई जा रही है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स मार्केट में लाए जा रहे हैं। इस व्हीकल को बनाने के लिए इंजन डेफिनेटली बहुत ज्यादा मैटर करेगा और Greaves Cotton यहीं पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है या प्ले करने वाला है। काफी बड़े लेवल पर इंजन बनाने की कैपेसिटी इनके पास है दोस्तों, काफी बड़े-बड़े इंजन ये लोग बनाते हैं। आप इनके वेबसाइट पे जाकर इनका पोर्टफोलियो चेक कर सकते हो। इनके बिजनेस को और डिटेल में एनालिसिस करने के लिए आप बिल्कुल इनके साइट पर विजिट जरूर कीजिएगा ताकि आपको समझ पाए इनका एग्जैक्ट बिजनेस किस तरह से ये लोग काम करते हैं। इंजन में सिर्फ गाड़ी इंजन नहीं आते, जनरेटर छोटे बड़े और बहुत बड़े जनरेटर भी ये लोग बनाते हैं। तो ये था कंपनी का प्रोफाइल। अब मैं एनएसई पर ले एनएसई पर जाने से पहले बेसिकली मैं वो चीज दिखाना चाहता हूं जिसके बारे में बात कर रहा था। इनका टारगेट दिया था दोस्तों मैंने लास्ट टाइम पे, ये हमारा स्क्रीनशॉट मैं हमेशा लेकर के रखता हूं। तो आप देखिएगा मैंने आपको बोला था खरीदने के लिए जब ये हंड्रेड के आसपास था, टारगेट मैंने 110 का दिया था, बट अभी 110 को भी क्रॉस करके ये लगभग 130 तक जा पहुंचा है। और यहाँ पर मैंने स्टॉप लॉस आपको लगभग 90 के आसपास का दिया था, यानी दस रुपए का प्लस माइनस के आसपास मैंने ये लेवल आपको दिया था। तो एक बेहतरीन रिटर्न तो आप यहाँ से निकाल ही चुके हो, बट अभी आप जो अपसाइड देखने वाले हो यहाँ से और भी आगे कुछ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो पहले दोस्तों मैं एनएसई पर लेकर के चलता हूँ, मोमेंटम समझते हैं, वॉल्यूम समझते हैं, क्योंकि यह समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब भी, भी किसी स्टॉक में आप एंटर करना चाहते हो उससे पहले वहां का माहौल और एग्जिट का पोजीशन ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी होता है दोस्तों। लगभग इसमें 66 लाख के स्टॉक ट्रेड हुए, 66 लाख स्टॉक ट्रेड हुए थे जो क्वांटिटी है, और लगभग 21 लाख की डिलीवरी जो है वो उठाई गई थी, जो लगभग 30.60% निकल करके आती है। तो एक 70 लाख के आसपास का शेयर क्वांटिटी अगर ट्रेड होता है तो उसे एक अच्छा वॉल्यूम समझ सकते हैं हम लोग यहाँ पर, क्योंकि स्टॉक में जो फेवरेबल स्टॉक नहीं होते, लोगों के फेवरेट स्टॉक नहीं होते। यहाँ पर क्वांटिटी आपको हमेशा थोड़ी कम ही दिखाई देती है। ऐसे स्टॉक जो होते हैं वो लोगों के नजरों से थोड़े दूर होते हैं और आपको काफी अच्छी नजर होनी चाहिए अगर आप इन स्टॉक्स को खरीदना चाहते हो दोस्तों तो। ठीक है, अब मैं थोड़ा आगे बढ़ाता हूं और इसको थोड़ा सा टिकर टेप पे लेकर के चल के काफी थोड़ी चीजें दिखाना चाहता हूं मैं आपको। माफ कीजिएगा, फिलहाल स्टॉक जो देखिए दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू के ऊपर ट्रेड हो रहा है, यानी स्टॉक फिलहाल महंगा चल रहा है। स्टॉक का पी देखिए 40, माफ कीजिए सेक्टर पी 42 है और पी जो है स्टॉक का वो फोर्टी, अ, 24 है। मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूं कि पी अगर 20 हो या 20 के नीचे हो तो स्टॉक को आप बिल्कुल दिल खोल के खरीद सकते हो, क्योंकि वो स्टॉक जो है इंट्रिंसिक वैल्यू के जनरली एक तो आजू बाजू रहता है या फिर नीचे होता है। एफडी से बेटर रिटर्न है, डिविडेंड अच्छा है, एंट्री पॉइंट अच्छा है और कोई फ्लैग नहीं है, यानी फ्लैग का मतलब है कोई इशू इस स्टॉक में फिलहाल नहीं चल रहा है, तो आप इस स्टॉक को खरीदने के बारे में सोच सकते हो। आज का दिन लगभग 9% का रिटर्न ये स्टॉक दे चुका है। बैंक आपको साल का 5% देता है, स्टॉक ने आपको दिन का 9% दे दिया है। फोरकास्ट के बारे में बात करेंगे दोस्तों तो 4 में से 2 एनालिस्ट आपको स्टॉक को खरीदने की सलाह दे रहे हैं। यहां पर देखिएगा इंडस्ट्री का ग्रोथ जो है वो 2.44% से हो रहा है, तभी इनका 2.43% से हो रहा है। नेट इनकम 9.08, इनका 9.48। मार्केट शेयर बढ़ चुका है 3.82 से 3.93। पैसे की बात करेंगे तो डेट 0.93 है और इंडस्ट्री का 31%, यानी कंपनी को आप लगभग डेट फ्री पकड़ के चल सकते हो। 197.5 का करंट रेशियो है, इनका एवरेज है 153 के आसपास का। कैश फ्लो माइनस 31.88 और एवरेज 7.57% का है। तो एक चीज आप समझ सकते हो दोस्तों यहां पर कि कंपनी फाइनेंशियली स्टेबल दिखाई देती है और आने वाले समय में डेट फ्री की वजह से ये अगर पैसा लगता भी है तो अरेंज करके अपना काम आगे बढ़ा सकते हैं। अब चार्ट पर लेकर के आता हूं दोस्तों, चार्ट समझाना चाहता हूं। देखिएगा मैंने एक नीचे लाइन लगाई हुई है जो हमें एक लेवल बताती है, ट्रेंड लाइन आप कह सकते हो इसे। ये जो है वो नीचे वाला लाइन बताती है और जो हायर लोज बनाता जा रहा है, हायर हाइज बनाता जा रहा है। प्राइस फिलहाल थोड़ा ओवरब्रॉट जोन में जा चुका है, ये लेवल देखिएगा ओवरब्रॉट जोन में प्राइस जा चुका है। यहां पर क्या करना है देखिएगा, मैंने स्टॉप लॉस देकर के रखा हुआ है आपको 116 का। मैं चाहता हूं कि आप कल सुबह मार्केट देख के, देखिए बहुत ही शॉर्ट टर्म ट्रेड है, ठीक है दोस्तों, शॉर्ट टर्म है, यहाँ पे आप दो बार पैसे कमा सकते हो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ शॉर्ट टर्म ट्रेड है, ध्यान से सुनिएगा। आज यहाँ पे बहुत ही शॉर्ट खेलना है, कल सुबह जब भी मार्केट खुलेगा अगर ये शेयर आपको कल ग्रीन दिखाई देता है तो बिल्कुल इसे खरीद लेना है दोस्तों, और वो टारगेट रहेगा वो लोग 150 के आसपास के, यानी यहाँ पर लगभग उन्नीस रुपए का अपसाइड आपको ये स्टॉक दिखा सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए खरीदना है, अपसाइड होगा 150 का, स्टॉप लॉस होगा दोस्तों 116 के आसपास का, ठीक है। पहला लॉट खरीदना है 130 पे, इंतजार करना है दोस्तों 140 के आसपास अगर स्टॉक चला जाता है, स्टेबल हो जाता है, दूसरा लॉट डाल देना है 150 के लिए, और 150 के बाद आप अपना चाहे एसएल ट्रेल करो, अपना स्टॉक्स काट लो, प्रॉफिट बुक कर लो, डिसीजन आपको करना है। पर 150 का टारगेट होगा, पहला बाइंग 130 के आसपास, दूसरा बाइंग 140 के आसपास, स्टॉप लॉस होगा 116 का, ठीक है दोस्तों। ये था आज का वीडियो greaves इंडिया के बारे में। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, और साथ ही साथ दोस्तों Subscribe करना है, भूलना नहीं है, Subscribe करना है इन्फोबेयर चैनल को, और Telegram चैनल से भी जुड़ना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखा हुआ है दोस्तों। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।